Hello all and welcome to Recognition IAS. Past year question की सीरीज़ में हम लोग आज देखने वाले हैं 2017 का पेपर और इस 2017 के पेपर में हम लोग डिस्कस करेंगे आज पेपर नंबर वन का सेक्शन ए। तो फटाफट शुरू करते हैं डिस्कशन को। डिस्कशन के साथ साथ में ही बगल में आप लोगों के एक चैट लिस्ट भी चल रही होगी, जो भी आपके डाउट्स हैं आप उस चैट में पूछ सकते हैं and in that we will try to answer your questions. तो फटाफट शुरू करते हैं। स्टार्ट करने से पहले ये कुछ और भी एक्स्ट्रा कोर्सेज है जिनके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं, जहां पर एडवांस geography कोर्स है। तो जो लोग भी 2021 का एग्जाम देने वाले हैं या फिर प्लानिंग कर रहे हैं एंड uh, अगर आपको एक कंटेम्प्रेरी डिस्कशन चाहिए या फिर डीप डिस्कशन चाहिए, पास्ट ईयर के क्वेश्चन के साथ साथ कुछ प्रोबेबल प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी चाहिए, तो उसके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। एंड uh, इसके अलावा अगर आपको टेस्ट सीरीज करनी है तो obviously you can join for it, चाहे वो सेक्शनल टेस्ट के लिए या फिर फुल टेस्ट के लिए हो। gs की इसी तरीके से sectional test and full test के लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। For more detail you can email on recognitionias@gmail.com या फिर आप विजिट कर सकते हैं recognitionias.in, वहाँ पर जाकर के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा आता है फर्स्ट नंबर का A and this is obviously compulsory question. यहाँ पर क्वेश्चन है कि discuss write a note on pseudo volcanic features. अब देखिए स्यूडो वोल्केनिक फीचर का मतलब ये होता है, स्यूडो का मतलब क्या होता है? स्यूडो का मतलब ये होता है जो एक्चुअल में लगता नहीं है, जैसे स्यूडो फोर्सेज वगैरह भी पढ़े होंगे आप लोग अपने इलेवन ट्वेल्थ में। स्यूडो फोर्स का मतलब होता है कोई फोर्स लग नहीं रहा है बट एज्यूम किया जाता है कि ये ऐसा फोर्स एज एक्ट कर रहा होगा, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि this is a false force, या फिर आप बोल सकते हैं this is a virtual force. तो यहाँ पर अगर इसी सेंस में देखेंगे तो स्यूडो वोल्केनिक मतलब कि कोई चीज़ वोल्केनिक है नहीं लेकिन प्रतीत हो रही है, ऐसा फील हो रहा है कि this should have been from volcanic eruption या वोल्केनिक फीचर्स होंगे। तो इस तरीके की जो फीचर्स होती है, जितने भी इंट्रूसिव फीचर्स होते हैं या इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स होती हैं, वो सारी की सारी वोल्केनिक स्यूडो वोल्केनिक फीचर्स ही होते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए जितने भी फीचर्स हमें वोल्केनिक ओरिजिन के मिले हैं, जब वो एक्सपोज हो जाते हैं because of erosion या फिर किसी भी कारण से, तो अल्टीमेटली वो हमें सरफेस पे मैग्मेटिक लावा के फॉर्मेट में ही दिखते हैं। और ये जो मैग्मेटिक लावा है कहीं ना कहीं हमें ये एक आइडिया देती है कि यार मैग्मा के कारण से ही हुआ होगा, और मैग्मा जो है वो बेसिकली कहाँ से निकलता है? मैग्मा निकलता है आपके वोल्केनिक इरप्शन से ही। तो यहाँ से एक आइडिया लग जाता है कि हमें क्या लिखना है। लेकिन देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ था एंड यहाँ पर कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो आपको और एक्स्ट्रा जाननी है, इसके लिए कंटेंट आपके लिए प्रिपेयर करके यहाँ पर लिख दिया गया है। तो यहाँ पर इसको एज it is आप लोग क्वेश्चन याद भी कर सकते हैं because this question may again be repeated in future. तो यहाँ पर pseudo volcanic features are certain topographic features that resemble volcanic forms but are non volcanic origin. तो नॉन वोल्केनिक ओरिजिन के होते हैं और ये इंक्लूड करते हैं मीटियोराइट क्रेटर, सॉल्ट प्लग्स या फिर मड वोल्केनोज, या फिर यहीं पर आप लिख सकते हैं क्रेटर या जितने भी डूम्स वगैरह हो गई या जितने भी इंट्रूसिव लैंडफॉर्म की चीज़ें होती हैं उनको भी आप यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं।
क्रेटर जैसे कि यहाँ लिखा गया है, एक एब्रप्ट सर्कुलर डिप्रेशन होती है जो कि फॉर्म की जाती है एक्सट्रूजन ऑफ वोल्केनिक मटेरियल, जो कि कोलैप्स होकर के अल्टीमेटली एक मेटेराइट के इंपैक्ट के कारण से बनता है। रूटलेस कोन के बारे में इसी तरीके से बता दिया गया है, मेटेराइट क्रेटर के बारे में बता दिया गया है, या फिर अदर फीचर्स के बारे में इस तरीके से बता दिया गया है। तो देखिए ये सब तो आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट के फॉर्मेट में हो गया और इस एक्स्ट्रा कंटेंट को हम लोग एडवांस geography कोर्स में ही डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो कंटेंट बेसिकली है, इस कंटेंट में बेसिक फीचर्स में अगर आपको बेसिक फाउंडेशन में जाएंगे तो आप इंट्रूसिव लैंडफॉर्म के बारे में ही लिखेंगे, लेकिन अगर आपको थोड़ा सा एडवांस लिखना है तो obviously you can refer, you can write all these things here in the answer. तो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड है, केवल आपको क्या है कि स्यूडो वोल्केनिक फीचर्स के बारे में बताना है। You just have to start with this introduction कि स्यूडो वोल्केनिक फोर्सेज एक्चुअल में कोई फोर्सेज नहीं होते हैं, they are just, they are just feeling like to be at, ऐसा प्रतीत होता है कि लग रहा है लेकिन एक्चुअल में होता नहीं है। And then you can start writing your crater thing, और फिर इसी के आगे आप इंट्रूसिव लैंडफॉर्म्स वगैरह लिख सकते हैं, और फिर ultimately you can write some of few statements जो कि यहाँ पर लिखे हुए हैं in the format of advance topics. ठीक है, तो ये हो गई क्वेश्चन नंबर 1 आपका। बी पार्ट इस क्वेश्चन का है कि distinguish between low energy coast and coral coast. देखिए थोड़ा सा देखिए पेपर टफ था 2017 का पेपर एंड, uh, मार्क्स भी इसीलिए थोड़ा सा लिबरल वाइज हुई थी, लेकिन यह है कि ये सारे क्वेश्चन जो है वो कंसेप्चुअल क्वेश्चंस है। दो चीज़ें, एक तो कंसेप्चुअल क्वेश्चन आया हुआ था और दूसरा करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन था, purely current affair based question था। अब देखिए इसके लिए जो लोग एग्जाम देने वाले हैं उन लोगों के लिए जो मैगजीन्स आती हैं, जैसे योजना आ गई या फिर कुरुक्षेत्र मैगजीन आ गई, ऐसे पढ़ने के लिए तो और भी मैगजीन्स है, geography for you, down to earth, लेकिन क्या है कि वो सब टाइम की पॉजिटिविटी के कारण से पढ़ नहीं पाते हैं। सो देखिए एटलीस्ट जो लोग भी 2020 का पेपर देने वाले हैं, एटलीस्ट योजना कुरुक्षेत्र के जो स्पेशल एडिशंस आते हैं उन स्पेशल एडिशन को एटलीस्ट आप लोग पढ़ के जाइएगा, because यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है आपके पेपर में। So this is very important जो स्पेशल एडिशंस होते हैं। In fact we will come up with the few topics, few expected topics जो हो सकते हैं, तो उसके लिए भी हम लोग, um, uh, in the future we can publish some videos. So यहाँ पर क्वेश्चन है कि distinguish between low energy coast and coral coast. देखिए क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड है, यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि लो एनर्जी कोस्ट क्या होते हैं। तो देखिए हमारे पास जो कोस्ट होते हैं उसमें दो तरीके के आप बेसिकली बोल सकते हैं, एक होता है जो लो एनर्जी कॉस्ट होता है और एक होता है जो हाई एनर्जी कॉस्ट होती है। This is high energy, low energy. अब देखिए लो एनर्जी का मतलब ये होता है जहां पर डिपॉजिशन रिलेटिवली ज़्यादा हो रहा है एज कंपेयर टू इरोजन, और वहीं दूसरी ओर जहां पर इरोजन ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू डिपॉजिशन, वहां पर हम लोग बोलते हैं कि वो हाई एनर्जी है, मतलब इसके पास एनर्जी ज़्यादा है, that means erosion यहाँ पर ज़्यादा हो रहा होगा। अब इरोजन के कारण से आप लोग सीधे-सीधे जो भी कोस्टल लैंडफॉर्म्स हैं उनके बारे में आप लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पर इरोजन वाली है वहाँ पर आप डिपोजिशन वाली लैंडफॉर्म को लिख सकते हैं, जैसे कि जो बेरियर आइलैंड्स होते हैं या फिर आपकी कोरल्स होती हैं, ठीक है, या फिर आपकी जो रीफ्स बन जाती हैं, या फिर आपकी जो बार्स बन जाती है, टॉम्बोलो बन जाते हैं, ये सब बेसिकली क्या है, ये सारे के सारे अल्टीमेटली डिपोजिशनल स्ट्रक्चर्स ही हैं और ये सारे डिपोजिशनल स्ट्रक्चर्स आप यहाँ पर लिख सकते हैं लो एनर्जी कॉस्ट में। तो सिंपली आप इसको क्या है कि एक सिंपल क्वेश्चन था, लैंडफॉर्म का question, you just have to explain all these things जो कि यहाँ पर लिखी गई हैं। इनका थोड़ा सा आप लो एनर्जी कॉस्ट क्या होते हैं इनके बारे में आप बता सकते हैं कि एनर्जी के फॉर्मेट में ये डिराइव होते हैं। And energy is obviously related with the erosion. अगर लो एनर्जी होगी तो इरोजन कम होगा, इरोजन कम होगा तो ऑटोमेटिकली डिपोजिशन ज़्यादा हो जाएगी। And this will be obviously your introduction part, ये इंट्रोडक्शन हो जाएगा। मेन बॉडी पार्ट में आप इन सारे लैंडफॉर्म के बारे में डिस्कस कर देंगे। These are quite simple things. दूसरा जो पार्ट ऑफ द क्वेश्चन है वो है कोरल, कोरल कॉस्ट के बारे में। नाम से ही पता चल रहा है कि देखिए कोई भी एक ऐसी कोस्ट जो कि कोरल से मिलकर बनी होगी उसी को हम लोग बोलेंगे कोरल कोस्ट। तो सिंपली आप इसको डिवाइड करके भी इस तरीके से देख सकते थे। अब देखिए कोरल का यहाँ पर क्या हो रहा है, कोरल का यहाँ पर एक्सपेंशन हो रहा है। एक्सपेंशन कब हो पाएगा, जब कुछ कंडीशंस होंगी, जैसे शैलो सरफेस होना चाहिए, तो शैलो सरफेस या फिर जितनी भी इसकी कंडीशन है फॉर ग्रोथ वो सारी कंडीशन अगर मेट होगी एंड अलॉन्ग विद that अगर इनको प्रॉपर प्रोटेक्शन दिया जाएगा तो फिर इनकी जो कोरल कोस्ट है वो डेवलप हो जाएगी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है सच। तो इस कोरल एक्सपेंशन की जो भी अपर लिमिट हो सकती है वो अपर लिमिट ही अल्टीमेटली ये कोरल कोस्ट कहलाएगी। So these are quite simple questions, straight forward question. तो आप main focus of this question is कि लो एनर्जी क्या होती है और कैसे ये डिपोजिशन के कारण से ये सारे स्ट्रक्चर्स बनते हैं। यहीं पर देखिए एक पार्ट आपका कोरल भी है और यही कोरल कोस्ट को लेकर के एक सिंपल, एक सिंपल अलग पैराग्राफ लिख करके आप आंसर लिख सकते हैं। That will be the answer for that question. अगला जो क्वेश्चन हमारा आता है impact of ocean current on air mass behaviour. तो देखिए अगेन क्वेश्चन जो है वो क्लाइमेटोलॉजी का है एंड, uh, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बस आपको क्या है थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। हमारे पास क्या है कि हमारे पास ओशियन करेंट्स होती हैं, तो आपको स्टार्ट करना है ओशियन करंट से, जो हमारा इंट्रोडक्शन होगा। ओशियन करंट के बारे में आप बेसिकली थोड़ा मोड़ा बता देंगे कि क्या चीज़ें होती हैं। अब यहाँ पर आपको पता है कि कोल्ड करंट्स होती हैं एंड अलॉन्ग विद that आपके पास वार्म करंट्स भी होती हैं। एक आध एग्जाम्पल दिखाना चाहें तो दिखा सकते हैं, या फिर more importantly I would recommend, I would suggest to draw a map here, world map बना करके आप उसमें जो भी करंट्स हैं उनको दिखा सकते हैं। अब देखिए जो कोल्ड करंट्स हैं, सीधी सी बात है वो कोल्ड है, यानी कि ये हाई प्रेशर बेल्ट बनाएँगी, हाई प्रेशर बेल्ट बनाएँगी। इसी तरीके से जो वार्म करंट्स होती हैं वो लो प्रेशर बेल्ट बनाती हैं। अब इस प्रेशर बेल्ट के कारण से ऑब्वियसली जो यहाँ का एटमॉस्फेरिक या फिर कह लीजिए pressure belt of the earth है वो डिस्टर्ब होता है और उसके कारण से ऑब्वियसली एयर मासेस जो है वो बनती हैं। तो एयर मास यहाँ पर भी बन जाएगी, एयर मास यहाँ पर भी बन जाएगी। ये जो एयर मासेस होंगी वो सिंपल होंगी, इसमें ज़्यादा कुछ खास नहीं है। लेकिन वो एरियाज जहां पर करंट आपस में मिक्सिंग होती है। मिक्सिंग अब दो कारण से हो सकती है। एक कारण हो सकती है जब वार्म ओशियन करंट एंड जो कोल्ड ओशियन करंट है वो दोनों आपस में मिल जाएं, मतलब कि एक तरफ से वार्म ओशियन करंट आ रही है, दूसरी तरफ से कोल्ड ओशियन करंट आ रही है। अब जैसे कि जो हमारी जापान साइड में मिलती है ओखोटस्क एंड जो, अ, कुरोशियो धारा है, तो this is Kuroshio मान लेते हैं, तो दूसरे साइड में ओखोटस्क से आ रही है, तो इस तरीके से यहाँ पर एक, अ, जोन बन जाता है। तो यहाँ पर एयर मास जो होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, इनफैक्ट यहाँ पर फ्रंट बन जाएगा। And front is basically what? It is the mixing of cold air mass as well as warm air mass. तो यहाँ पर आप इसके बिहेवियर को दिखा सकते हैं। इसी तरीके से जहाँ पर अपवेलिंग का सिस्टम होगा उसको भी आप लिख करके यहाँ पर दिखा सकते हैं कि यहाँ पर भी cold air mass plus warm air mass आपस में मिलेंगे and ultimately there will be a formation of fronts, front का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो आपको बेसिकली दिखाना है कि इम्पैक्ट क्या है। ये तो हो गया इसका बेसिक्स कि आखिर में हमें प्रोसीड कैसे करना है या फिर कंसेप्ट बिहाइंड it ये हो गया। इम्पैक्ट के बारे में इन सारी चीज़ों को आप लिख करके दिखाएंगे इंट्रोडक्टरी पार्ट में, this will be introduction, और ये आ गए आप अपने मेन बॉडी पार्ट में। अब यहाँ पर आप दिखाएंगे there are few impacts of, uh, ocean current on this air mass. पहला तो आप इम्पैक्ट सीधे सीधे बता देंगे कि जो ओशियन करंट होती है, ओशियन करंट में अगर किसी प्रकार की चेंज होगी there will be change in air mass, या फिर there will be change in pressure belt, and pressure belt के चेंज होने के कारण से there will be change in air mass, and this air mass will ultimately lead to climate change. ठीक है, क्लाइमेट चेंज, एक तो ये चीज़ आप लिख सकते हैं। दूसरी आप लिख सकते हैं कि ओशियन करंट में, this is ocean current, इसको ओशियन करंट में अगर कुछ भी अगर डिस्टर्बेंस होता है तो obviously it is going to make changes in the heat budget of ocean, heat budget of ocean as well as heat budget of earth. तो ठीक है, यहाँ पर ओशियन भी आ जाएगा और साथ ही साथ में अर्थ भी आ जाएगा, और इनके कारण से ऑब्वियसली हमें अल्टीमेटली पूरे के पूरे अर्थ में चेंजेस देखने को मिलेंगे, और अर्थ में चेंजेस देखने को मिलेंगे तो हमें एयर मासेस में चेंजेस देखने को मिलेंगे, and ultimately it will be a question mark on climate change की क्लाइमेट चेंज का इशू आ जाएगा। इसी तरीके से थर्ड प्रोग्राम आप लिख सकते हैं ओशियन करंट। ओशियन करंट में ऑब्वियसली जब भी चेंज होगा तो यहाँ पर जो मरीन ऑर्गेनिजम्स हैं, the marine organisms, इसमें भी चेंजेस हो जाएंगे, और चेंजेस के कारण से again there will be change in air masses. और ये क्योंकि मरीन ऑर्गेनिज्म जो होते हैं they again affect the advectional process, और ये एडवेक्शनल प्रोसेस के कारण से एयर मासेस को फर्क दिखाएंगे। तो देखिए यहाँ पर पॉइंट्स कई सारे हैं, you can easily draw few points, in fact तीन पॉइंट तो बता ही दिए गए हैं, you can make four to five points here more, and, um, That will obviously, uh, solve this, uh, impact problem. तो देखिए ये सब क्वेश्चन कहीं पर भी आपको बुक में आंसर नहीं मिलता है, ये सब आपको थिंकिंग, ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी पड़ेगी and you will easily draw the questions, because these questions are as, uh, you can say कि एनालिसिस क्वेश्चंस हैं। थोड़ा सा पेपर जरूर टफ था but you can easily draw conclusion, you can easily draw the points, ठीक है। तो ये हो गई क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है बायोलॉजिकल डेजर्ट को लेकर के पूछा गया है, कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। सबसे पहले तो आपको इंट्रोडक्शन में यही लिखना होता है कि आखिर में बायोलॉजिकल डेजर्ट होता क्या है। सो बायोलॉजिकल एंड डेजर्ट। अब देखिए बायोलॉजिकल नाम से पता चल रहा है, बायोलॉजिकल डेजर्ट का मतलब कि एक ऐसा एरिया होगा जहां पर डेड जोन होगी। तो डेड जोन का मतलब ये हो गया कि जहां पर भी जो, अ, लाइफ है, लाइफ नहीं होगी। तो लाइफ कहाँ पर नहीं होती है? देखिए लाइफ वहाँ पर नहीं होती है पहली बात तो जहाँ पे ऑक्सीजन बहुत ही कम होगा। और ये मेनली आपको पता है पॉइंट नीमो आप लोगों ने सुना होगा करंट अफेयर्स वगैरह में, तो पॉइंट नीमो हो गया ये, या फिर आप सिंपली कह सकते हैं कि जो ओशियन बॉटम है वहाँ पर हमें लाइफ नहीं मिलती है, क्योंकि आपको पता है कि ओशियन में एक लेवल तक ही लाइफ मिलती है, मतलब नीचे के साइड में बेंथोस हो जाते हैं, लेकिन ये भी ज़्यादा नीचे नहीं जाते हैं, ये भी एक लिमिट तक ही जाते हैं, वन टू टू किलोमीटर तक ही जाते हैं, उसके नीचे लाइफ पॉसिबल नहीं है। और ये जो लाइफ पॉसिबल नहीं है यही आपका होता है बायोलॉजिकल डेजर्ट एरियाज। तो बेसिकली आपको जब कैरेक्टरिस्टिक्स बतानी होगी तो ओशन बॉटम रिलीफ के बारे में ही बता दीजिए, अबाइजल प्लेन वगैरह के बारे में बता दीजिए, ठीक है, अबाइजल प्लेन्स वगैरह हो गए, या फिर ओशन टोपोग्राफी के बारे में बता दीजिए, that will be sufficient. Ocean topography, ठीक है, ओशन टोपोग्राफी में जितनी भी चीज़ें नीचे आ जाती हैं, जैसे रिजेस वगैरह बन जाती हैं, ठीक है, इसके अलावा, अ, बाकी ट्रेंचेस वगैरह भी होती हैं जो हमें नहीं पता है, ट्रेंचेस वगैरह भी हो जाती हैं, सी माउंट्स वगैरह भी हो जाते हैं, ठीक है, सी माउंट्स वगैरह एटसेट्रा। तो दीज आर फ्यू फीचर्स जिसके बेसिस पे आप इन बायोलॉजिकल डेजर्ट को एक्सप्लेन कर सकते हैं। The main question here is what is biological desert, you have to identify this thing. बाकी इसके अलावा इस टोपोग्राफी के अलावा आप दूसरा पॉइंट, पॉइंट नीमो के नाम से भी बता सकते हैं कि जैसे पॉइंट नीमो एक ऐसा पॉइंट जहां पर ऑक्सीजन की प्रेजेंस नहीं होती है, बहुत कम होती है, और यहाँ पर लाइफ की सर्वाइवल पॉसिबल नहीं है। तो survival of the life is not possible and in fact this are, ये जो है पैसिफिक ओशन में पाया जाता है। तो Pacific Ocean, in fact not only in Pacific Ocean, Indian Ocean में भी ये चीज़ पाई जा रही है आजकल। इनफैक्ट, uh, काफ़ी, uh, ज़्यादा प्रोमिनेंट होते आ रही है एंड करंटली, कंटिन्यूसली करंट अफेयर्स में बनी हुई है। तो ये आपका सिंपल आंसर हो जाएगा। थोड़ा सा अगेन लॉजिकल डिस्कशन है एंड, uh, थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन I would say, and, uh, you can again, uh, draw some of the points to explain this biological desert. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, क्वेश्चन नंबर टू आ गया, नहीं क्वेश्चन नंबर वन का ही ई पार्ट है। Explain the concept of micro carbon sink and its relevance. अब देखिए आप लोग कार्बन सिंक के बारे में तो पढ़े हुए हैं, no doubt about it, carbon sink या फिर कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन, ये सब आप लोगों ने पढ़ रखा है इन्वायरमेंट में।
अब देखिए कार्बन सिंक का मतलब क्या होता है, पेड़ पौधे यानी कि फॉरेस्ट हो गया या फिर सॉइल हो गए, ठीक है, यही लोग ना कार्बन सिंक हैं, या फिर ओशियन हो गया, या फिर सिंपली आप बोल दीजिए वाटर हो गया। तो ये सब कार्बन सिंक है, क्योंकि भाई सीधी सी बात है कार्बन डाइऑक्साइड को ये जो भी कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करे वो कार्बन सिंक बन गया। फॉरेस्ट कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं एंड फोटोसिंथेसिस करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, इस वजह से कार्बन सिंक बन गया। सॉइल जो है कार्बन को ले लेती है, कार्बन को लेने के बाद जो भी न्यूट्रिएंट होती है, कार्बन वगैरह होती है, वो पौधों तक पहुंचा देती है। तो ये भी क्या है कि एक तरीके से न्यूट्रिएंट के फॉर्मेट में ले लेती है। ओशियन कार्बन को ले लेते हैं एच टू सी ओ थ्री के फॉर्मेट में और फिर अल्टीमेटली जो होती है यहाँ पर एक बैलेंस कर लेती है। This is nutrient balance you can say. इसी तरीके से वाटर भी क्या होता है, एच टू सी ओ थ्री के फॉर्मेट में ही पानी को पानी में घोल लेता है और अल्टीमेटली एक बैलेंस बना देता है। तो कार्बन सिंक तो इजीली यू कैन ड्रॉ की क्या चीज़ें होती हैं carbon sink. Micro carbon sink का मतलब ये होता है कि ये सारी चीज़ें माइक्रो लेवल पे। अब देखिए माइक्रो लेवल का मतलब क्या है कि जो फॉरेस्ट है वो माइक्रो लेवल पे क्या हो जाएगा, small area of plants, small area of plants, जिसको फॉरेस्ट आप नहीं बोल सकते हैं तो स्मॉल एरिया ऑफ प्लांट्स। अब जैसे कि क्या है विलेज एरिया में क्या होती है, यही तो चीज़ें होती हैं, स्मॉल एरिया विद प्लांट्स हो जाती हैं। सॉइल, सॉइल का मतलब सॉइल ऑन स्मॉल स्केल, ये भी क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा माइक्रो स्केल पे। अगर ओशन के बारे में बात कर रहे हैं तो हम ओशन नहीं कहेंगे, हम लोग बोल देंगे कि वाटर बॉडीज, ठीक है, स्मॉल वाटर बॉडीज लाइक जैसे कि लेक्स वगैरह हो गई, ये भी क्या है, माइक्रो सिंक्स हो गई। वाटर बॉडी के बारे में तो अपने आप हम लोग ले लिए तो वाटर भी आ गया। तो बेसिकली यही आपको एक्सप्लेन करना था। सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन में लिखना होगा कि माइक्रो कार्बन सिंक क्या होते हैं। तो सिंपली आप बता दीजिए कि carbon sink on a small scale, इसको हम लोग माइक्रो कार्बन सिंक बोल सकते हैं, पहली चीज़। दूसरा एग्जाम्पल आप बता देंगे तो एग्जाम्पल के बेसिस पे ये सब लिख देंगे। यहाँ पर वाटर शेड मैनेजमेंट भी लिख सकते हैं आप, क्योंकि again this can become a water source and this can become a micro carbon sink. और बाकी जो चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस किया वो लिख देंगे। फिर उसके बाद से आप रेलेवेंस पे आ जाएंगे और रेलेवेंस में चीज़ों को दिखा देंगे कि भाई क्या क्या इसका रेलेवेंस है। क्लियर हो गया। सो हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन किए हैं अभी तक वो सारे के सारे फिजिकल geography के थे, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस थे एंड प्योर geography क्वेश्चन थे आई वुड से। यहाँ पर कोई चीज़ ऐसी नहीं जहाँ पर आपको geography सोचनी पड़े या फिर एक्स्ट्रा geography लिखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड जो भी चीज़ें हैं वो सब लिखते जाइए, ठीक है। So this is question number one, थोड़ा सा ट्रिकी जरूर था and I would say little bit on tougher side था। अगला जो क्वेश्चन आता है कि discuss the forces, forces which govern air movement on the earth surface. Straight forward question from NCERT. NCERT का स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है एंड इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी का ही एक क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पर बोल रहा है कि कौन कौन, सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आप एयर मूवमेंट को बता देंगे कि एयर मूवमेंट किस तरीके से होती है। इस एयर मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल फोर्सेज ऑब्वियसली प्रेशर है, टेम्परेचर है, ठीक है, इसके अलावा एडवेक्शन है, ठीक है, इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप जानते हैं कि ये सारे फैक्टर्स होते हैं। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया फोर्सेस के बारे में, तो आप ये बता देंगे, एक तो ये मूवमेंट को बता सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं मूवमेंट को in the introduction, and you can also explain here the type of air movement. तो टाइप भी बता सकते हैं, चाहे लाइक जियोस्ट्रॉफिक विंड्स हो गए या फिर टेम्प जो परमानेंट्स होती हैं या फिर ट्रेड विंड्स हो गई, तो बाकी टेम्प्ररी वाली भी बता सकते हैं। तो टाइप बता दीजिए। अब आ जाइए मेन फोर्सेस पे कि there are few forces which are responsible for the movement of air. तो इसमें क्या है, सबसे पहला फोर्स तो आप खुद ही बता देंगे, दिस इज ग्रेविटेशनल फोर्स, कि ग्रेविटेशन के कारण से, ग्रेविटी है इसीलिए सब कुछ है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स तो इंपॉर्टेंट है। And this is due to, due to earth and other celestial bodies. तो ये अदर सेलेस्टियल बॉडीज के कारण से हो जाएगा यहाँ पर हमारा पहला फोर्स। इसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा थोड़ा सा। सेकंड जो क्वेश्चन आप लिख सकते हैं, सेकंड जो लिख सकते हैं रीजन वो है pressure gradient force, pressure gradient force, and this pressure gradient force is because of climate, climate के कारण से हमारी ये प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स है। तीसरा जो यहाँ पर आप पॉइंट लिख सकते हैं वो है कोरियोलिस फोर्स। तो कोरियोलिस के बारे में भी आप बता सकते हैं कि जो कोरियोलिस फोर्स है, this is again because of what, shape of earth, shape and movement of earth. Circular है भाई, सीधी सी बात है, तो यहाँ पर इस तरीके का एक फोर्स हमारे पास आ जाएगा। इसके बाद आप लिख सकते हैं हीट फोर्स, और हीट फोर्स क्यों हो जाएगा, टेम्परेचर डिफरेंस, भाई सीधी सी बात है, वाटर और लैंड के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस है ना, तो टेम्परेचर डिफरेंस के बेसिस पे आप यहाँ पर बता सकते हैं हीट फोर्सेस। यहाँ पर जितने भी आपका एडवेक्शन वेडवेक्शन जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पर इंक्लूड कर ली जाएंगी। लास्ट में एक फोर्स आपका आ जाएगा frictional force, frictional force, and this frictional force is because of movement. कहीं पर भी कुछ भी मूवमेंट करेंगे अल्टीमेटली फ्रिक्शनल फोर्स लगनी ही लगनी है। सो ये आपका हो जाएगा आंसर। स्ट्रेट फॉरवर्ड सारी चीज़ें, बस आपको क्या है चीज़ों को लिखना था, बताना था एक एक करके। इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे, एग्जाम्पल्स दे देंगे, थोड़े मोड़े एग्जाम्पल आप विंड का भी अगर याद रहे तो आप दे सकते हैं, and ultimately this is done. यही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the knowledge of slope analysis has limited field application in slope management. तो एक स्टेटमेंट दी गई है यहाँ पर, सिंपल आप इंट्रोडक्शन में आप क्या लिखेंगे, आप केवल एक्सप्लेन करेंगे कि स्लोप एनालिसिस क्या होती है। तो स्लोप एनालिसिस को आप एक्सप्लेन करेंगे, दिस इज एक्सप्लेनेशन। उसके बाद से आप एक फ्लो चार्ट बना देंगे और उस फ्लो चार्ट में ऑब्वियसली जितने भी लोगों ने अपनी अपनी स्लोप की थ्योरीज दी हैं, अब जैसे दो तरीके से होता है, एक होता है जिसको बोला था हिस्टोरिकल अप्रोच, जहां पर वेब, अ, दिस, अ, डब्ल्यू एम डेविस वगैरह ने दिया है, डब्ल्यू एम डेविस, ठीक है, और दूसरी तरफ जो है वो प्रोसेस अप्रोच है, प्रोसेस अप्रोच जहां पर बेसिकली, अ, आपके पिंक साहब ने अपनी स्लोप थ्योरी दी है, इसी तरीके से किंग साहब ने दी है, एलसी किंग, और वुड साहब ने दी है अपनी थ्योरी। तो बेसिकली ये लोग जो हैं वो अपनी थ्योरीज दिए हुए हैं, ठीक है।
तो ये मेनली सीन है। इसके अलावा अगर आप लिखना चाहें तो सेविगियर मॉडल भी लिख सकते हैं, सेविगियर मॉडल, ठीक है, जेटी हैक का मॉडल लिख सकते हैं। तो ये भी लोग जो हैं वो, अ, दैट इज हैक है, एच ए सी के, ठीक है, हैक। तो ये मॉडल के बारे में आप लिख सकते हैं। बस ये थोड़ा सा एडवांस जरूर हो जाएगा, लेकिन ये तो बेसिक है, ये आपको लिखना ही लिखना है। अब आप आ जाएंगे कि एक्चुअली ये स्लोप एनालिसिस एक्सप्लेन क्या करती है। तो what it is explaining, it is explaining how the slope is getting developed. तो हाउ स्लोप डेवलप ये बताया गया है इन थ्योरीज के फॉर्मेट में। लेकिन अगर कहीं पर भी स्लोप कुछ गड़बड़ हो रही है या कुछ भी चीज़ हो रही है तो हाउ यू विल मैनेज, कोई भी थ्योरी ये नहीं बताती है कि मैनेजमेंट कैसे करना है, नन ऑफ द थ्योरीज ये बताती है। तो हमारे पास मैनेजमेंट के लिए बेसिकली दो तरीके होते हैं, एक होता है जो नेचुरल तरीका होता है और दूसरा होता है जिसे हम लोग एंथ्रोपोजेनिक बोलते हैं। This is anthropogenic. अब देखिए नेचुरल का मतलब ये हो गया कि जो नेचर अपने आप बैलेंस कर ले रहा है, जैसे कि क्या है फॉरेस्टेशन वगैरह से, फॉरेस्ट से ये बैलेंस की जाती है, या फिर आप स्ट्रॉन्ग सॉइल वगैरह से की जाती है, स्ट्रॉन्ग सॉइल। तो इससे क्या है कि नेचर बैलेंस करने की कोशिश करता है, लेकिन एंथ्रोपोजेनिक रीजन यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब जैसे यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट हो जाएगी वो एंथ्रोपोजेनिक में, जैसे कि टेरेसेस, सीढ़ी नुमा खेती कर देना, तो टेरेसेस हो गए, या फिर आपकी बेंचेस वगैरह हो गई, बेंच वगैरह बना करके रखना, या फिर रिडक्शन करना इन, इन स्लोप एंगल, तो स्लोप एंगल में रिडक्शन कर देंगे तो अगेन जो है, अ, फ़ायदा हो जाएगा। ड्रेनेज बेसिन को बना करके रखना, तो ड्रेनेज बेसिन भी जो है कहीं ना कहीं स्लोप मैनेजमेंट में, अ, फ़ायदा करेगी। क्रॉपिंग करना या फिर क्रॉपिंग एरिया बढ़ा देना, ये भी हमें मतलब इस मैनेजमेंट को करती है। तो मेन चीज़ यही थी, यही चीज़ आपको एक्सप्लेन करनी थी। तो this will be your structure of the question and ultimately you can conclude your answer just by saying कि आखिर में स्लोप मैनेजमेंट क्यों इंपॉर्टेंट है। स्लोप मैनेजमेंट का इंपॉर्टेंस आप दिखा सकते हैं डिजास्टर को लिंक करते हुए, ठीक है, जैसे कि लैंडस्लाइड, एवलांच, ये सब क्या है, डिजास्टर्स ही हैं, और ultimately all this can be taken through, mitigated through because of the slow soil, uh, this slope management, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है configuration of Pacific Ocean floor. Straight forward question, कुछ भी एक्सप्लेन करने को नहीं है, सीधे सीधे आप ओशियन बॉटम रिलीफ के बारे में बताएंगे, ओशियन बॉटम रिलीफ, ठीक है। और इस ओशियन बॉटम के बाद फिर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड जो भी इसकी पैसिफिक ओशियन में जितनी भी चीज़ें हैं वो सब बताइएगा। एक स्टूडेंट ने, एक एस्पिरेंट ने एक आंसर भेजा हुआ था and this was explanation of this question and she has written it very nicely, बहुत ही अच्छे से लिखा था, बहुत ही डिटेल लिखा था आई वुड से। तो you can again write and this is काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, यहाँ पर ज़्यादा कुछ डिस्कस करने को नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं हम लोग, वन सेकेंड।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, question number three A, climate change is a reality. Again a very contemporary question and, uh, बहुत ही important. In fact Paris climate deal के बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुआ था इस 2017 के दौरान में, क्योंकि सीधी सी बात है प्लानिंग वगैरह करनी थी, तो इस वजह से climate change is a reality ये क्वेश्चन भी बन गया। अब देखिए climate change is a reality ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आप बहुत कुछ लिख सकते हैं, you can write anything in fact. अब जैसे आप स्टार्ट कर सकते हैं इकोलॉजिकल डैमेज से, तो इकोलॉजिकल डैमेज भी लिख सकते हैं आप इसमें कि किस तरीके का इकोलॉजिकल डैमेज हो रहा है, फ्लोरा एंड फौना की लॉस हो रही है, फ्लोरा एंड फौना का लॉस, ठीक है, बर्ड का लॉस, जितनी भी चीज़ें वो सब यहाँ पर आप लिख सकते हैं। इन्वायरमेंटल आप डैमेज के बारे में लिख सकते हैं, इन्वायरमेंटल डैमेज, इस इन्वायरमेंटल डैमेज में कई सारी पोल्यूशन के बारे में आप बता सकते हैं, the level of pollution, temperature increase के बारे में दिखा सकते हैं, ग्लोबल वार्मिंग के बारे में दिखा सकते हैं, this is global warming, ozone hole के बारे में बता सकते हैं, ओजोन होल का इशू बता सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ग्लेशियल मेल्टिंग के बारे में आप बता सकते हैं, glacial melting, sea floor spreading के बारे में बता सक-, sorry sea floor, uh, sorry not sea floor, sea level, this is sea level rise के बारे में आप बता सकते हैं। इसके अलावा सबमर्जेंस ऑफ आइलैंड के बारे में बता सकते हैं। तो मतलब there are number of points you can write in this question, बहुत सारी चीज़ें हैं जो इस क्वेश्चन में लिख सकते हैं। All you need to do here is you have to write in a cause and effect manner. जैसे यहाँ पर क्या है, प्रिंसिपल ऑफ गाया वगैरह का यूज कर सकते हैं, प्रिंसिपल ऑफ गाया, ठीक है, जी ए आई ए। इसी तरीके से आप यहाँ पर एक इकोसिस्टम बैलेंस वर्ड यूज कर सकते हैं, इकोसिस्टम बैलेंस, ठीक है। यहाँ पर आप पिरामिडल दिस इकोलॉजी में लिखेंगे तो पिरामिडल डिसबैलेंस के बारे में लिखेंगे कि पिरामिड में किस तरीके से डिसबैलेंस वगैरह आ गया। तो आप बेसिकली क्या है कि अपने आंसर्स को, अपनी जो भी चीज़ें हैं उसको जस्टिफाई करते हुए लिखिएगा। अगर आपको लगता है कि you can write some models also, तो आप लिख सकते हैं, एलेंस मॉडल के बारे में बता सकते हैं, लिंडमैन रूल के बारे में बता सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। These are genuine things and these you have to apply these things. So straight forward question है, एग्जाम्पल के रूप में लिख करके आप इजीली लिख सकते हैं, तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, distinguish the characteristic of chernozem and sierozem. अब देखिए ये सीधे सीधे जो होता है US morphology of the soil है, और स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पर भी आपको दोनों सॉइल के बारे में बताना है, कुछ भी ऐसा सच नहीं है, प्योर रट्टा वाला क्वेश्चन है, इसलिए याद करके जाना है। अब जैसे कोपेन क्लासिफिकेशन हो गई, थॉर्नवाइट क्लासिफिकेशन हो गई, या सॉइल की क्लासिफिकेशन हो गई, ये सब आपको याद ही करके जाना है। आपको पता होना चाहिए ऑक्सी सॉइल क्या होती है, एल्टी सॉइल क्या होती है, और चर्नोजम क्या होता है, सॉली सॉइल क्या होती है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। These are, uh, static points and, uh, इसको कभी इग्नोर नहीं कर सकते हैं आप, क्योंकि हर साल, हर साल नहीं तो अल्टरनेट ईयर्स में तो पूछा ही जाता है।
Now the next thing, give a classification of plants based on amount of water requirement. अब देखिए जो लोग भी बॉटनी साइड से होंगे ना उनके लिए बड़ा आसान क्वेश्चन हो गया, and this question is actually directly from environment geography. अब यहाँ पर बताया गया है कि प्लांट का आपको क्लासिफिकेशन करना है based on the, uh, this water requirement, कि पानी कितना कौन ले रहा है। तो दो तीन का नाम तो आपको याद होगा बहुत सिंपली, जैसे एक होती है जिसको बोलते हैं हाइग्रोफाइट्स, ठीक है, हाइग्रोफाइट्स हो गए, या फिर इसी तरीके से आप लिख सकते हैं मीजोफाइट्स का नाम। तो ये तो, और इसके अलावा जीरोफाइट्स, जीरोफाइट्स, ये तीन का नाम तो बहुत ईजिली आपको सबको ही याद रहता है। इसके अलावा देखिए और भी चीज़ें हैं जो आपको लिखना था इस क्वेश्चन में, and, uh, this question was specifically asking about the amount of water requirement के बेसिस पे जो प्लांट का क्लासिफिकेशन। देखिए there are six type of basically plants, एक हाइग्रोस्कोपिक, फिर मीजोस्कोपिक, इसी तरीके से होती है टोपोफाइट्स, दिस इज टोपोफाइट्स, ठीक है। इसी तरीके से होता है नीरोफाइट्स, दिस इज नीरोफाइट्स, ठीक है। और इसी तरीके से एक और होता है फ्रिएटोफाइट्स, दिस इज फ्रिएटोफाइट्स। तो बेसिकली सिक्स टाइप के प्लांट्स होते हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, बस ये क्या है कि थोड़ा सा आपको डिटेल में पढ़ाई करनी थी और आपका क्वेश्चन का आंसर आ जाता। तो ये थी प्लांट के बारे में स्ट्रेट फॉरवर्ड, स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर भी आप लिखेंगे, सबके बारे में एक एक चीज़ बता देंगे। That's all for this question, ठीक है। देखिए जब क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होता है तो वो काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाता है, उसको दाएँ बाएँ नहीं घुमाया जाता है, ऑलरेडी वो टफ है। Next question and last question पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर का ए पहले देखिए, concept of periglacial cycle as propounded by Peltier. अब देखिए कंसेप्ट ऑफ पेरीग्लेशियल जो है ये हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था जब जियोमॉर्फोलॉजी का स्ट्रक्चर हम लोगों ने पढ़ा है, उसमें हम लोगों ने स्लोप एनालिसिस वगैरह डिस्कस किया है, तो वहां पर ही इस पेरीग्लेशियल साइकिल का भी डिस्कशन किया गया है और उसी के बेसिस पे क्या स्लोप वगैरह बनते हैं, किस तरीके के लैंडफॉर्म्स आते हैं, सब चीज़ें डिस्कस की गई हैं, तो आप वहां जा करके उसे देख सकते हैं। This is very I would say untouched topic, बहुत सारी बुक्स में लिखा भी नहीं होता है, and, uh, but we have discussed it in the playlist, so you can go and watch and refer to it. बहुत सारे लोग अच्छा एक चीज़ क्वेश्चन पूछते हैं कि whether the series is, uh, uh, sufficient और नॉट, सब कुछ, uh, कंप्लीट है कि नहीं है। अब देखिए आपको क्या है, सिलेबस आपको मैच करना है, you have to study the syllabus only. Syllabus already match करके ही आपके साथ में जो क्लास वीडियोस हैं वो शेयर की गई है। सो, uh, क्यों आप लोग को डाउट होता है whether it is complete और नॉट? देखिए कोई भी चीज़ upsc के लिए nothing is complete, you can not say, you can never say what, uh, that you have done everything. आपको क्या है कि आइडिया होना चाहिए हर एक टॉपिक का। You just have to always enrich your content. अपने आपकी जो भी चीज़ें होती हैं एनरिच करनी होती हैं, चाहे वो मैगजीन से कर रहे हो, करंट अफेयर से कर रहे हो या फिर न्यूज़पेपर से कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हो, आपको एनरिचमेंट करती रहनी होंगी ही होंगी। तो सिलेबस के हिसाब से देखिए चीज़ें करवा दी गई हैं and in fact you can This is just I would say कि uh, थोड़ा सा ज़्यादा ही बातें हो जाएंगी, लेकिन यह है कि we have discussed a lot in this series and there are few topics also left, so we will again complete it, तो डोंट वरी अबाउट इट, हम लोग उसे कंप्लीट कर लेंगे। एंड uh, बस आप प्रिपरेशन करते रहिए, प्रैक्टिस टेस्ट करते रहिए, दैट्स ऑल, ठीक है। बाकी इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन है कि climate, slope gradient, rock structure influence evolution of channels. अब देखिए ये क्वेश्चन जो है वो चैनल मॉर्फोलॉजी का है, this is channel morphology question या फिर अप्लाइड geography बोल सकते हैं, and this is super tough question and in fact we also cover this is advance geography course. So देखिए यहाँ पर क्या है कि एवुल्जन का मतलब पहले आपको पता होना चाहिए कि इसका मतलब क्या होता है। जो एवुल्जन का मतलब होता है ये होती है एक rapid abundant of a river. जैसे कोई रिवर थी, अब वहां से वो हट गई है, खत्म हो गई है, लेकिन वापस से जब फॉर्मेशन हो जाता है रिवर चैनल का तो उसी को बोलते हैं avulsion of a river channel. अब देखिए एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं कि something related with river rejuvenation, river rejuvenation हो गया है एंड इसका लिंक आपको करना है चैनल मॉर्फोलॉजी से, this is channel morphology. So जब इस तरीके का स्ट्रेट फॉरवर्ड कर दिया जाता है तो अब आपको समझ में आ गया, लेकिन यही वर्ड upsc खेलेगी आप लोगों के साथ क्योंकि आपको कंफ्यूज करना है, थोड़ा सा डिस्टर्ब करना है, सिंपल सी बात है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप एक एक करके पॉइंट को देखेंगे तो देखिए रिवर रिजुविनेशन होता है, यानी कि रिवर वापस से निकल करके आ गई है। हमें बात करना है तीन फॉर्मेट में, this is climate, second point is slope gradient, कि स्लोप ग्रेडियंट का क्या फर्क पड़ेगा इस पे, एंड थर्ड थिंग आप लोगों के साथ में बताई गई है रॉक स्ट्रक्चर, कि रॉक स्ट्रक्चर आपको बेसिकली बताना है ये तीनों किस तरीके से इंपैक्ट करेगी इस चैनल को, ठीक है। अब देखिए क्लाइमेट के बारे में तो सीधे सीधे आप बोल सकते हैं कि भैया कुछ भी हो सकता है, फ्लड भी आ सकता है, इसके अलावा ड्रॉट भी हो सकता है, ठीक है, ड्रॉट भी हो सकता है, इसके अलावा चेंज ऑफ रिवर कोर्स भी कर सकता है, तो क्लाइमेट कुछ भी कर सकता है। तो क्लाइमेट के लिए चेंज ऑफ रिवर कोर्स, ठीक है, तो क्लाइमेट के पास बहुत ज़्यादा अपने पास ऑप्शन होता है and it can do anything with this channel morphology, because everything, जैसे जितनी भी चीज़ें हैं, जितने भी स्लोप डेवलपमेंट कुछ भी है, सब के सब आखिर में क्या है, क्लाइमेट से ही डिराइव्ड है। दूसरी चीज़ हमारी आती है स्लोप ग्रेडियंट। देखिए स्लोप ग्रेडियंट अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा क्योंकि ये कर देगा रेडियल मूवमेंट, और इस रेडियल मूवमेंट के थ्रू जो चैनल है वो या तो सेंट्रीपिटल तरीके से डेवलप हो जाएगी या फिर सेंट्रीफ्यूगल टाइप डेवलप हो जाएगी। तो इसमें क्या है, स्ट्रक्चर ये डिसाइड कर देगा। सो स्लोप, स्लोप ग्रेडियंट का भी अपना एक यूज है, इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट यूज है। रॉक स्ट्रक्चर अगेन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ट्रेलीज टाइप की ड्रेनेज निकाल देगी। तो ट्रेलीज ड्रेनेज जो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा ड्रेनेज सिस्टम में, ट्रेलीज टाइप की ड्रेनेज ये निकाल देगी इस रॉक स्ट्रक्चर। तो again this is influencing, directly influencing the evolution of the channel. So इस तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है, बस आपको इनके बारे में एक्सप्लेन करते जाना है, इनके बारे में, इनके बारे में, दैट्स ऑल। बाकी पहले स्ट्रक्चर आपको बता ही दिया गया है। ये आपका जो टॉप वाला पोर्शन है वो इंट्रोडक्शन बन जाएगा, नीचे वाली चीज़ें आपकी बॉडी बन जाएंगी, दैट्स ऑल।
कंक्लूजन भी आपको अगर लिखना चाहें तो कंक्लूड भी कर सकते हैं कि this channel morphology is again subjected to, uh, market risk. <laughs> So this is again subjected to what? Subjected to geographical risk, ठीक है, geographical रिस्क। तो geographical रिस्क का मतलब यही है कि geographical फैक्टर्स अगेन इस पर इंपैक्ट कर सकते हैं and it can again change the morphology of the channel. So anything can happen with this channel morphology, इसीलिए लिखा गया सब्जेक्टेड टू मार्केट रिस्क, ठीक है। नेक्स्ट हमारी आ जाती है कि discuss the PAVE theory and this is perception, attitude, value and emotion theory of environmental management. I would say this is super tough question, this is super tough question and, uh, whether it was in current affairs और not I don't remember, but अगर ये करंट अफेयर्स में था तब तो ठीक है, otherwise this is a super tough question. But I, uh, just, uh, think कि ये चीज़ जो है वो ईदर ऑफ द मैगजीन में आई ज़रूर रही होगी, अदरवाइज इस तरीके के क्वेश्चन जनरली पूछे नहीं जाते हैं। और अगर पूछे जाएं तो you have option to skip, दूसरे क्वेश्चन को आप लोग चूज कर लीजिए, ठीक है। सो इस तरीके के क्वेश्चन में कभी भी आप डिस्टर्ब मत होइए, अगर आप पढ़े हैं देन इट इज़ ओके, अगर नहीं पढ़े हैं then skip it, choose the other question, you just have to pick three questions, ठीक है। तो इस वजह से अपने हिसाब से आप चूज कर सकते हैं और upsc भी आपको प्रॉपर बहुत फ्लेक्सिबिलिटी देती है क्वेश्चन चूज करने के लिए। अच्छा, कई लोग का एक क्वेश्चन होता है कि हमारे पास, अ, आठ क्वेश्चन होते हैं, उसमें से पहला और पांचवा एक फिजिकल geography का और एक ह्यूमन geography का, ये तो निकल गया कंपलसरी में। Now we are left with three more questions, whether we should opt more questions from physical geography और we should opt for from human geography, किससे हम लोग करें? देखिए इट ऑल डिपेंड्स। अगर आपका फिजिकल geography ज़्यादा अच्छा है तो यहाँ से आप क्वेश्चन ज़्यादा पिक करिए, टू वन का रेशियो रखिए, और अगर आपका ह्यूमन geography अच्छा है तो आप इस तरीके के टू वन को फिक्स करिए। इन टर्म्स ऑफ अगर मार्क्स के बारे में बात करें तो देखिए ये वाला ज़्यादा प्रेफर्ड होता है, ह्यूमन geography से आप ज़्यादा क्वेश्चन लीजिए और फिजिकल geography से कम लीजिए। फिजिकल geography में एक्चुअली क्या होता है, दिस इज मैथमेटिकल एंड, uh, यहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको चीज़ें लिखनी होती है जिसमें स्कोप थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन ह्यूमन geography में क्या है, स्कोप आपके पास ज़्यादा है। In fact you can produce unique answers also, तो यूनिक आंसर भी आप प्रोड्यूस कर सकते हैं। सो ये एक फेवरेबल चीज़ है आपके लिए, आपको मार्क्स वगैरह अगर आपको उठाने हैं तो आप इससे उठा सकते हैं। So these are the things. अब देखिए पेव थ्योरी चूंकि, अ, इसमें चीज़ें काफ़ी कॉम्प्लेक्स हैं, so we have, uh, given you an answer and you can just, uh, memorise it and, uh, रट्टा मार लीजिएगा, और अगर कभी क्वेश्चन फ्यूचर में अगर आता है तो इसको उठा करके आप लिख सकते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेते हैं इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट, ये एक साइंटिफिक एंड सिस्टमेटिक अप्रोच है that involve combining natural resource management with preservation of environment, यही होता है मैनेजमेंट।
पेव थ्योरी जो प्रोपाउंड की गई थी उसमें दो स्कूल थे। एक स्कूल थी जिसको बोलते हैं मॉस स्कूल, जिसमें ओ रिकार्डो, मिशेल एंड बाकी लोग थे, और दूसरी जो थी वो बी के डब्ल्यू स्कूल थी, जहाँ पर हमारे डिफरेंट डिफरेंट, अ, कंट्रीब्यूटर्स आ जाते हैं। बाकी इसमें परसेप्शन के बारे में, एल्टीट्यूड के बारे में, वैल्यू के बारे में और इमोशन के बारे में यहाँ पर चीज़ें लिख दी गई हैं, तो आप इसको रेफर कर सकते हैं। You can directly refer it and, um, you can again produce the your, your own answer. तो आप चीज़ों को समझिए, perception, altitude, value and emotion, these are kind of, uh, very general things, तो उसी जनरल के बेसिस पर आप ही इसको आंसर कर सकते हैं। So this is all for today and we have completed section 1। और अगर आपको कोई डाउट होता है तो कुछ तो आपके चैट बॉक्स में सॉल्व कर दिए गए होंगे। स्टिल अगर आपको कोई डाउट होता है तो obviously you can, uh, email us, email कर सकते हैं या फिर Telegram भी कर सकते हैं, और इसके बेसिस पर जो है आपके जो डाउट होंगे उसको सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा। बाकी आप अपने आंसर भी लिख करके भेज सकते हैं इवेल्युएशन के लिए, फीडबैक के लिए, अ, अगेन ईमेल कर दीजिएगा and, uh, that will be evaluated and will be send you back. ठीक है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में सेक्शन बी के साथ। Till then good bye and thank you so much.